वेट लिफ्टिंग का हो रहा है जुज हो चुका है और इजन शुराज के तरफ से यह सैगे पहली बार यहाँ वेट नि का भी चाहीं मैड नाliśmy घुट बड़िया बहुत बड़िया जाता और चाहे जिकनेख नब का फीजिकल अकैडमी के दौरा सब क्या कि और रहें और आपि चोटे सपूर्ट के जागरित करने के लिए मेरे एकापड़ी बोक्सिंग और वेट-ट्रॉफिंग जो का भी छोटे-छोटे-चोटे बच्चे हम लोग घरेन के तब बहुत बढ़िया कर रहे हैं और अवनिद कर दिया देहां और नेशनल और फिर्ट ले में बच्चे आ रही कि कि आरा से बाहर कि अब शूरा प्रखंड के हैं कुछ लोग जो बच्चे इस कॉम्पेडिशन में आते हैं भाग लेते हैं यही कुछ आच अच्छा करते हैं तुने आगे का सब्सक्राइब करेंगे कि हमारे बच्चों को फैसलीटी दिया जाए यहां का पुस्ती का गेम था काफी हम लोग का जेनेटिक में पाज कुस्ती दब चुका है सब्सक्राइब करेंगे बच्चों को फैसलीटी दिया सब्सक्राइब करेंगे अगर बच्चे स्पोर्ट में जुड़ेंगे थे लोग बार मताएं कुछ की उतना जानकारी नहीं है इपद्चरी प olması किराने वाले हैं और यहां परक और इनका एक बच्चों को देख लीजियो लिया ये लोग इतने आसा है कि अपना गलब तक नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं कैसे आप लोग और उगनाईज करते हैं इन बच्चों को इतना परुसाहन देने के लिए कि अपने जेव से खर्च करते हैं हमारे चार-पांच गाउं के बच्चे करने आते हैं और उनको बच्चों के गारिजन कितना एफर्ड लगा रहा है कि इस तरीके से आज इस समय में ख और तुर्प होगे खराब दोगों बदल गया है क्योंकि इन खेलों को वह प्रात्मिक्ता नहीं दी जाती है जो आपके यहां हो की वेगरा है जो ज्स तरीके से जो आप देखते हों कि फिलाडी को जो मिलता है लगता है कि खिर्केट कि छोड़के कोई और है नहीं थे नही बच्चे ग्राउंड तक नहीं आप आ रहे हैं गार्जीवन का बहुत बड़ा यह प्रब्लम है कि बच्चों को ग्राउंड तक नहीं आ पार रहे हैं कि बच्चों को गाड़ी मुहिया कराएंगे कि इन बच्चों को यह ट्रेनिंग देते हैं तो देख सकते हैं कि यहां पर सुरक्षा द्रिश्टी कोन से क्या व्यवस्ता रखते हैं आप लोग जो बच्चिया कर रहे हैं उनके लिए सुरक्षा गार्ड बगड़ा होता है और जो भी हम लोग से हो सकता हूँ अभी तो बहुत देखिए यहां देख सकते हैं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सिवाब निकाल कर जिस तरीके सापने वभाज खुब शुराट लड़ा आता तो इस तरीके से देखिए अपने सहीग के लाड़ी को स्यो कपते में और दे यहां भी इसके बारे में बता हैं इनके बाप कुछ बताईए आप कुछ बोलिए कुछ बताईए जोड़ से थोड़ा सा कर रहा है सरकार की तरब से लोगों को कुछ नहीं मिध रहा है चर्च कमिटी को सयोग करता है कि आप लोगों को बहुत सपोर्ट करते हैं नगए किस तरीके से चुनाओटी ओथ है एक फिजिकल टीचर के लिए तो सबसे बड़ी इस सरे है कि सरकार ने हम लोग को ओपर सरकार कुछ नहीं ध्यान दे रहे हम लोग हम लोग इंटर साथ यह सबसे पास वाले मरकज वाले और आनने लोग हैं कितने बच्चों को आपने प्रसिक्षण दिया होगा लगबग पचास पलस बच्चे हमारे हाँ पर सिछड ले रहे हैं हमारे चार बच्चे स्टेट लेबल पर मेडल जी चुप एक बच्ची अभी आपके एक हफता पहले जो है कितना वेट से होता है कुछ सर आप बताएं क्या चुनौती होता इनको ट्रेंग देने में चुनौतिया तो बहुत आती हैं जैसे कि अभी हमारे पास बच्चों का क्यों समाना वह भी अब कम पॉइंड लगा क्योंकि बच्चे बढ़ड़ा लगा और साथ में इनका ट्रेनिंग करते करते हैं अभी इतना हुए कि ये अब हेवी बेट के टेग्रीन आ रहा है और हमारे पास अभी तक लाइट वेट का ही प्रोड़क्त समान है हम लोग चाहर है इस समान को बढ़ाने कर आप लोग कितने टीम वर्क में लेकर कहां करते हैं आप लोग इसमे प्रती दिन है यहां पर इस तरीके का आयोजन होता है न जिए तो जो बच्चे यहां जानना चाहें जुड़ना चाहें वो कैसली बताना चाहें तो इस चर्च गराउंड के खैसियत यहां से करीब करी दो सो बच्चे सिपाही का नौकरी ले चुके जिए और कम से किम 70-80-80 अदर होगा एसाई का नोकरी ले चुके हैं तो यहां पर फिजिकल का भी होता है बहाली का भी तयारी है श्पॉर्ट यह हमारे कबड़ी के टीमें जिसके कोच है आनंद विया यानि कबड़ी के लिए भी आलग सब्सक्राइब यह कबड़ी के कोच बहुत मेहनत किये सर क्या कहना चाहेंगे जो इस तरीके साफ लोग एक निश्वारत भाव से यहां बच्चों के अंदर खेल भावना खुजागरित कर रहे हैं उसके बार में क्या कहेंगे सर एक तो पहले हम सीनियर प्लेयर हैं और हम इस चीज को खुबी जानते हैं बचपन से काफी टाइम हो गया खेलते हुए और ये हम लोग का सबसे बड़ा चीज है कि जो चीज जागरूत नहीं है हम अपने खेल को और खिलाडी को आरा जीला से गाउगाउं से लाके और यहां जीला पर बेवस्थित किये हैं और इसमें कहीं भी सुबी राज जैसे हम चाहते हैं कि बचों को सुबी राज अच्छा से अच्छा मिले टीम में कोई वो नहीं है तो देख सकते हैं कि जो खिलाड़ी हुए उन्हें प्रमान पत्र देकर समानित किया जा रहा है जन सुराज वाहिनी के तरफ से तो यहां पर निसुल के जो बच्छों के बीच में खेलों को बढ़ावा देने के उद्यसे से यहां जो खेल प्रतिवताई विजित कियाती है समाजी कारे करता है और जो इन्हों कुछ सहयोग वेगरा है किस तरीके से यह अपना सहयोग करते हैं क्योंकि जब लोगों की तभी यहां पर खेल भावना को बढ़ावा देने के लिए बच्छों को जैसे आप देकर कबड़ी है बॉक्सिंग है वेट लेटिंग है तो यह खेलों को यह बढ़ावा दे रहे हैं वहीं नीजी अपने पैसे से जहें जो सहयोग उसके माध्यम से आप क्या काना चाहेंगे बहुत बढ़िया लग रहा है जो भी इसके कोच है जो भी ऑर्गनाइजर है उनको बहुत बहुत सब आहितने उत्साइथ होकर खेल रहे हैं और मैं तो सुना कि कोई एक मलेटरी से नौकरी छोड़ कर आया है वो उसका कोच है यह बहुत ही घरु की बात है ऐसे लोग रहेंगे तो निश्चित ही जिस तरीका से खेल को दरकिनार किया हुआ है दबाया हुआ है यहां पर इत प्रतिबा निखरेगी हम लोग का निश्ची थी सब जगा पर सहयोग रहे हैं जन्शुराज से प्रसांद की शोड़ जी पध्यात्रा कर रहे है और हम लोग 6000 गाओं से ज़्यादा जा चुके तो इससे बच्चों के बीछ फरमान पत्रा आप लोग देते हैं, खुछ सायोग जिस तरीके से होना चाहिए, वो भी कुछ महिया कराते हैं आप लोग क्या जी बिलकुल, सर्टिफिकेट देते हैं, मेडल देते हैं और वैसे बच्चे जिनमें परतिवा भड़ी हुई है और उनको मंच नहीं मिला है, जो अपने जो उनके अंदर जो खाशियत है उसको बाहर निकालने का, वैसे बच्चों को हम लोग जैसे जो बच्चे क्रिकेट खेलते हैं, एक यूथ कलब खोलते हैं हम लोग आओं गाओं, एक लाग से जादा परसांद किस्वर जी का अभियान ह एक लाग से जादा जो है यूथ कलब हम पुरे बिहार में खोलेंगे और वैसे बच्चे को चिन्दित करेंगे जिनमें वाकई में टाइलेंट है और उनका टाइलेंट निखर के नहीं आपा रहा है, शनसादन की कमी के कारल, तो हम जो है एक लाग से कम ये, जो भी बच्च खेलाडी जो है, और कुछ बताईए और लोगों से जो अपील करना है वो जितना हो सकते हो अपील कि जिक्टी की कि अपील करेंगे भूजपूर के खासकर के भूजपूर की वाउंस से बहुत ताकि एस्पोर्ट से जूनने पर नफाफ ते दूर रहेगा जिए बोजपूर अधिक फैमिली परेशान है अपने बच्चों से खेलों से फाइदा क्या होता है क्योंकि इसमें कितना अचीवमेंट होता है आजकल तो नौकरिया भी मिल रहा है कि लाडियों को डिस्पी रहेंके जॉब मिलती है बिल्कुल बिल्कुल कि पहला तो जोब हाटा दिया पहला अगर मुहया कोई भी सुईदा मुहया हो रही है यहां तो बहुत संख्या में बच्चा गोल्ड लाएंगे और नेशनल ब्रेक करेंगे तो अभी तम लोग शुरुवात के हैं और आनंद भी ऐसा दोस्ता दोर पुछा चाहिए आप आईए बताये कुछ कुछ मेहनत के हैं कबड़ी कोश है ना किस तरीके से क्योंकि यह हमार तो राष्टी खेल है बिहार का यह बहुत मा पाचाना खेल है अब तो कबड़ी का भी प्रोली कबड़ी चलता है उसमें यह कि तरीके से आप लोग नया ला रहा है इसको नहीं फॉर्मेट में सर कबड़ी हम खिलाडी है इसमें हमारा मुख्य योगदान रहता है, शुबह से साम तक प्रैक्टिज का एक काइमिंग देना, डिसिप्लीन से इनको वो करना, फिर खोन करके बुलाना और मैच और टूनामेंट, हमारा यही है कि नेशनल खेले ज्यादा से ज्यादा और आगे पढ़ें और इसे काफी र जाके, कि आप बच्चियों को छुड़िये, हम अपने से ले जाके इनको गाइड करेंगे, मोटिलेट करेंगे, और आगे बढ़ाएंगे, आप लुक्स्वेम अपने जो आर्थी के सयोग सिच करते हैं, लोगों से क्या पील करेंगे, यहाँ से किसी को जूड़ना हो, तो क आस्थान आप बता दें, आस्थान बता दें, कहां पर होता है, आपको टूर्नामेंट बता दें, आप ही बताएंगे, यह हमारा में तो यह ग्राउंड है, रमना मैदा नियर चर्च ग्राउंड है, और एक खेल भावन है, जो कतिरा के पास है, वहाँ पे दो जगा हम लोग का प्रैक्पिस होता है, कितने वजिटने वजिव blek लोग ने रखा खाते है, जर्सी पैंटो कुध लेते हैं, हम यह यही कोशिज करदे हैं, जो भी बचल 었습니다 कर, मारे, और इंडने बड़ते, और आगे आदे बड़र दें. सकते हैं कि यहाँ पर आरा जो चर्च सबसे पहले मैं आपको चर्च का मैदान जो है वहां से यह लाइब तस्वीरा आपको देखला रहे हो देखिए यहां पर अब कबड़ी जो जूनियर इस सब सब मिक्स है कि अभी तो सुरुवात है और इसी में से जो परतिमावान खिलार कि भी है तो हम लोग अभी यहां यहां पर एंड करने वाले तो देखासकते हैं कि यह जो चर्श है यहां देखिये ते सब्सक्राइब देखते होंगे इस तरीके से बॉक्सिंग बैग जो बड़े-बड़े बॉक्सर मारते हैं तो यहां प्लब्द है लेकिन वही है बिहार पुलिस वाले लोगों को प्रैक्टिस करने का गद्दा हो गएरा जो हाई-जंप करते हैं और यहां से बहुत लड़के नौकरी लिए 200 लोगों ने नौकरी लिया तो उनका भी सयोग रहता है क्या हां वह लड़के जैसे हम लोग इस टाइप का आयोजन कराते हैं तो अपने में चंदाई कठा करते हैं फंड कोई बाहरी सपोर्ट नहीं रहता है जो बच्चे वाला स्थान है तो कई दिनों से यहां लोगों देखते होंगे कि भीड काफी दिखाई दे रहा होगा क्योंकि फिजिकाल एकाडमी के जो कोछ है मोहन सिंग चले धन्यवाद